कोरोना वाइरस से बचावे आम लोगों को जागरू करने को लेकर स्वास्ते विभाग द्वारा जिले में तीनों जागरूकता रथों को शानिवार को रवाना किया गया कियन विदानता के सहीयोग से बनाए गए रथों को सिये मैचो डॉक्टर कमलेश चौदरी ने हरी जन्डी दिखा कर रवाना किया वही अभी रथा गामी दिनों तक शहर के साथ साथ गाउं गाउं तक लाओड स्पीकर पर पंप्लेट के माध्यम से लोगों को जागरूक करेंगे आम जन्त कोरिना के परती जागरुकता का संदेश पहुचाने के लिए शनिवार को मुख के चिकित सहाथ स्वास्तादी का इस डॉक्टर कमलेश चौदरी एं वैदानता केन ओईल एं गैस प्रमुख हरमित सहरा ने हरी जन्डी दिखा कर पचार वाहनों को रवाना किया यह अवान बार में जिले के 154 गाओं में पहुचकर आम जन्त को कोरोना से बचाओ एं सावधानियों के संबंद में जानकारी देंगे सीमेचों डॉक्टर कमलेश चौदरी के मताबिक कोरोना वाइरस को भारत सरकार ने राष्टी आपदा गोशित किया है यह एक दूसरे के संपर्क में आने और भीडबार वाले इलाकों में इसका संकर्मन आसानी और त्वरित गती से होता है इससे बचाओ के लिए यता समब घर पर रहने का प्यास करें सीमेचों ने आम जन्त के सयोग से इस मामारी को रोकने का आहवान किया साथ ही उन्होंने प्रतम चर्ण में 154 गाओं में परचार वानों के मार्द्रम से आम जन्त को जागुप करने की जानकारी दी परणीज़ को पता है कि कोरोना का आपने पूरे भारत वर्समेन यह आओ गया है और इसलिए बाडमीर जिले में भी चिकिसे विवाग सारे एंजियो और जो सारे जो अपने ग्रूप से हैं उन सबके साथ मिलकर पूरे आम जन को कम्मुनिकेशन कर रहे हैं कि कैसे कोरोना को फ करते हैं और आम जन से यह अपील है कि आप लोग पिल्कुल जैसे कि मोदी जी ने भी वह जनता कर्फियू कर दिया है कल हम तो कल से क्यों आज सी क्यों नहीं जनता कर्फियू स्टार्ट कर दें ताकि यह एक दूसरे से वाइरस नहीं जाएगा बाड़ में अच्छी बात य अपने आपको सिमित दायरे में रखे तो जी जाएंगे यह पुरा विश्वास है आज से यह जो तीन रत जा रहे हैं कि बाड़ मेर सिटी वह बाड़ मेर के अलग लग चैत्रों में रेवनिव लीजेज में जाएंगे और लावड़ स्पिकर और यह पेंप्लेट के माध्य इंडिया बाड़ में जन्त सेवा समिति के संयुक्त तत्वादार में चलाया जा रहा है इस हवसर पर जिला प्रजनेंगे स्वास्त अधिकाई डॉक्टर प्रीत मोहिंदर सीयं अत्रिक्त मुख्य चिकित्चाः और सथारा जिला कारिक्रम प्रबंदक सचिन भार्गो तार कॉरेना जागुकता संबन्दी पेंप्लेट का भी विमोचन किया गया